नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Kaushalya's Desi Kitchen में हार्दिक स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ KathalKiSabji बनाने की रेसिपी। अभी कटहल का मौसम है और मार्केट में बहुत सारे कटहल बड़े-बड़े आ चुके हैं। तो मैंने तो बनाया है आज Kathal Ki Sabji, आप भी बनाइए। तो यहाँ पर मैंने कटहल लिया है तीन पाव और इसे छील कर काट लिया है। ये देखिए, अब हम मसाले ले लेंगे। कौन-कौन सी मसाले हमें चाहिए। धनिया तीन चम्मच, दो तेज़पत्ता, दो चम्मच जीरा और गोलकी। खड़े गरम मसाले सारे हमने लिए हैं। अदरक एक टूसा, लहसुन एक पोठा छील लिया हमने, लाल मिर्च, हल्दी एक टूसा। इसके बाद हम लेंगे आम, कच्चे आम हमने लिए हैं। तो ये टिप्स आपको बाद में बताती जाऊंगी। चार बड़े प्याज लिया हमने, इसे काट लेंगे छील कर। पानी गर्म होने के लिए रख दिया, इसमें डाल देंगे कटहल उबलने के लिए। तो इसमें हमें पहले ही नमक और हल्दी डाल देना है कि कटहल के अंदर चला जाए। हल्दी पाउडर एक चम्मच डालेंगे छोटे चम्मच से, और साथ में नमक भी। तो ये देखिए, नमक जब हम डालेंगे उबलते समय कटहल में तो सारे कटहल में चला जाएगा। इसे ढक्कन लगा देते हैं और पाँच से छः मिनट इसे उबलने देते हैं। ढक्कन लगा दिया हमने, पाँच से छः मिनट हो चुका है और कटहल हमारा अच्छे से उबल चुका है। एक बर्तन में निकाल कर रख लेंगे और यहाँ पर डाल देंगे सरसों का तेल। तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। इसी तरह से आपको टिप्स बताती जाऊंगी कि आपकी सब्जी बेहद ही टेस्टी बनेगा। तो अंत तक देखते रहिए। तेज़पत्ता हम पहले डाल देंगे और प्याज, और ये देखिए डालने के बाद अच्छे से चलाएंगे। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे रेसिपी को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए कि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाएगा। गरम मसाला पीस लिया है और सारे मसाले हमने पीस लिए हैं और आम को भी हमने पीस लिया है। अब हम पहले मसाले हम डालकर भून लेते हैं। तो मसाले हम पहले ही डालकर भूनेंगे क्योंकि कटहल हमने पहले से ही उबाल लिया था। जब तक हम मसाले अच्छे से नहीं भूनते हैं तो हमारा सब्जियाँ ठीक से नहीं बनता है। तो ये देखिए, हमने डाल दिया मसाले भूनने के लिए। अब इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक हमने पहले भी डाला था इसलिए हमने नमक कम डाला है। अब मैं आपको बताऊंगी कि आम हमने क्यों पीस लिया था। काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच हमने डाल दिया, इससे अच्छा कलर आएगा और इसे हम अच्छे से चला लेंगे।
अब मैं बताती हूँ कि आम हमने किस लिए पीस कर लिया था। कटहल हमको खाने में मीठा लगता है, कटहल मीठा ही होता है। तो जब हम डालेंगे आम पिसा हुआ कच्चा या कोई भी खट्टा अचार हो, तो ये क्या होता है कि हमारा सब्जी का जो मीठापन है वो निकल जाएगा कटहल का। हमने नमक डाला ही है, मिर्च डाला ही है, और उसमें थोड़ा सा खट्टापन डाल देंगे तो मीठापन दूर हो जाएगा। तो चलिए, ये मेन पॉइंट है, आप इसको फॉलो करिएगा ज़रूर और आपका कटहल का सब्जी एक नंबर बनेगा। स्वाद आप भूलेंगे नहीं, ये चिकन से भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। और इसे चलाते जाएंगे, थोड़ा सा पानी डाल देते हैं कि मसाला हमारा ढीला हो जाए, जले नहीं और कटहल के साथ मिक्स हो जाए और इसे अच्छे से चला लेंगे। बेहद ही टेस्टी ये बनता है। ये देखिए, इसे हमें अच्छे से चलाना है। मेरा दावा है कि बेहद ही टेस्टी आपको रेसिपी बनाकर मैं बताती हूँ। इसी तरह से आप बनाइए, बेहद ही टेस्टी बनता है। कटहल का सब्जी में एकदम चिकन जैसा स्वाद आता है। आप रोटी के साथ, चावल के साथ, पराठे के साथ, किसी चीज़ के साथ इसे आप खा सकते हैं। दोस्तों, अगर आपने हमारा केला का कोफ्ता बनाने का रेसिपी नहीं देखा है तो आई बटन पर उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। तो ये देखिए, पानी हम बहुत कम ही डालेंगे। अगर आपको ज़्यादा इसमें ग्रेवी चाहिए तो ज़्यादा पानी यूज कर सकते हैं। तो अभी हम रोटी के लिए बना रहे हैं कटहल, तो पानी थोड़ा सा कम यूज करेंगे, और अगर आप चावल के लिए बना रहे हैं तो ज़्यादा यूज करें। अब इसमें मैंने हींग डाल दी एक चुटकी। हींग क्यों डाला है कि हम ये हाजमा के लिए तो अच्छा ही होता ही है, गरम मसाला भी इसमें हम डाल देंगे कि कभी भी कटहल खाने से पेट नहीं दुखेगा। तो मेन पॉइंट है कि आप जब भी कटहल बनाएं तो उसमें ज़रूर हींग का इस्तेमाल करें। अब इसे हम ढक्कन लगा देंगे और इसके डबकने देंगे। दो से तीन मिनट इसे हम पकने देंगे। ये देखिए, दो से तीन मिनट हो चुका है और ये देखिए, आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया कलर आया है और ग्रेवी भी काफ़ी हमारा थिक हो चुका है और इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है। एकदम बिल्कुल चिकन जैसे लग रहा है कि हमारे किचन में आज चिकन ही बन रहा है। तो ये देखिए, थोड़ा सा और गाढ़ा होने देंगे और इसके बाद हम इसमें थोड़ी सी हरी धनिया डाल देंगे। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं कितना बढ़िया बना है और कलर भी बहुत ही परफेक्ट आया है। थोड़ा सा हरी धनिया हम डाल देते हैं, इससे और भी टेस्ट बढ़ जाएगा और इसे चला लेते हैं। उसके बाद हम इसे परोसेंगे रोटी के साथ, चावल के साथ, आप जिस चीज़ के साथ पसंद करते हैं उस चीज़ के साथ आप परोसें। तो चलिए गर्मा गर्म Kathal Ki Sabji परोसते हैं। बेहद ही टेस्टी बना है।
चलिए ये देखिए झट से बनने वाली रेसिपी है। आप जब चाहें इस तरह से कटहल का मौसम है बना सकते हैं Kathal Ki Sabji. तो ये देखिए हमें चिकन लाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, कटहल लाएंगे, कटहल से ही हमें स्वाद मिलेगा बिल्कुल चिकन वाला। तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। और ये देखिए गर्मा गर्म रोटी के साथ Kathal Ki Sabji. फिर से मिलती हूँ एक नए रेसिपी के साथ।